तो आई आज देसी चावल का फाई बनाने के लिए जब सबसे पहले प्याज को इस तरह से काट ले दे हैं मारी बारी काट लेजिए देसी स्टाइल से हसी है से और उसे पात्र में रखते जाईए फिर उसके वाल खालू को चील दे रखी और उसको भी बारी चोड़ा जोटा काट लीजिए चाकुज भी काट सकते हैं फिर गैस में कड़ाई डालिए जीर डालिए गरम होने तक फिर जब जीर जो है ब्राउन होने लगे इसमें हरी मिर्च डाल दीजिए फिर इसके बाद प्याज को काट के रखिए प्याज को भी पाने मुड़कों को रखिए साप करके उसको अच्छे से दुबाद निचोड़ लीजिए और फिर अडाई में डाल लीजिए बूरा उन्हें तक उसको चलाते रही है यह तक तक की तरह से यह जो भूरा ना हो जाए उसको चम्मट से प्रगारते खिलाते रही है जैसे कि आप लोग देख रहे हैं पिर इसमें आलू डाल दिजिए और फ्राई करिए अब आलू हलका बुरा होने लगा है आज ही बुरा होने लगा है नमक हल्दी और यह सक देख रहा है मिर्च ने स्वात कंसार डाल लीजिए और बुरा होने दग उसको अच्छे से फ्राई करिए इसमें कितना अच्छा लग रहा है फिर इसमें चावल डाल दिजिए फ्राई चावल फ्राई चावल खंबनाना है तो चावल यह अच्छी तरह से अच्छा हो ज्यादा गिला ना हो फुरा से चावल को फोल्ड दिजिए जो कुछ चिम रहता है उसको उसके बाद सब को मिक्स कर दिजिए और अच्छी तरह से मिलाते लिए जैसे कि आप लग देख रहे हैं चित्र में फिर इसके बाद वह आयो निक वाल ऐसा दिखेगा इसका उपर में धनिया ची तरह से डाल दिजिए और आपको उमारी रेस्पी अच्छी लगें तो जरूर शेयर करें और सब्सक्राइब करें जर गज हम स्पी हूं क्यूंता क्यूंता रेख UP क्यूंता क SouthwestT